नमस्कार दूस्ट न्यूजवल इंडिया पर हमारी खास पेशकर्स बोलते तारे आप देख रहे हैं आपके साथ में सुनाने ठाकूर जो तीशी शास्तर में राशिफल के माध्यम्स के विविन काल खंडो के बारे में भडिशवानी की जाती है वही राशिफल ग्रन अक्षतों की चाल पर में भर होता है आज के राशिफल में आपको हम बताएंगे आपके राशिफल के बारे में साथ ही बताएंगे उसके उपाई के बारे में जोले जानते हैं बारा राक्ष्चियों के बारे में और शुरुआत करेंगे में शुराश्य के साथ आपको अपना अतिरिक समय अपने शौप पूरे करने और साथी उन कामों को करने में लगाना चाहिए जिने करने में आपको सबसे ज़ादा मज़ा आता है आज अगर आपको दूश्री सी पास मानकर निवेश करेंगे तो आर्थित मुक्सान तक्रीबन पक्का होगा एक खुश्णमा बढ़िया शाम के लिए आपके घर महमानों से भन सकता है आज ही लंबे वक्त से चले आ रहे जबरों को सुझाने क्योंकि हो सकता है कि कल बहुत देर हो जाए काव में आपको पेश्ट्रीबर उपलब्धिया और साथी पायदा मिलेगा आज जीवन साथी के साथ समय बिताने के लिए आपके पास पड़ियाब समय होगा आपकी प्रेम को देखकर आज आपके प्रेमी गदगद भुझाएगा जीवन साथी के खराब स्वास्त के वज़े से आपके कामकार प्रभाबिच को सकता है चले अब उपाय बता देखी हो आपको आर्थिक स्किती को मजबूत करने के लिए घरमे तिल के देल का दिवक आवशित लाए है और आप बात करते हैं व्रिश्रासे के बारे में आपके हैसी मजाग का लिहाजाद किसी दूसरे को आपकी तरह इस छमता को विक्सित करने के लिए प्रेडिक करता है आपसे उसे यह सबक मिलेगी कि जलीगी की खुशी बाहरी जीजों में नहीं बल्कि खुद के ही भीतर भी है जमीन या किसी प्रॉपर्टी में निवेश करना आज आपके लिए खाता को सकता है जितना हो सके इन चीजों में निवेश करने से बचे दोस्तों और परिवार के साथ मज़दार समय पितेगा अपने प्रिये को समझने की पुशिश करे नहीं तो मुश्किल में पर सकते हैं आपके अंधरूनी ताकत काड़े खेतर में दिन प्रॉपर्षतर बनाने में मददगार साविच कोई किसी साथू या पंग वैक्ति को चारपाई का दान करने से आतिक पक्ष मजबूत होगा पुरिश्रासी के बाद बात करते हैं मिर्ठुन गासी की आज आप उर्जा से लबरेज होंगे जो भी करेंगे उसे आप उससे आधे वक्त में ही कर देंगे जिजना वक्त आप अकसर लेते हैं आपके पीते समय में बहुत पैसा करतिया है जिसका खामियाजा आज आपको कुट करना पड़ सकता है आज आपको पैसे की ज़रुत होगी लेकिन वो आपको बिल नहीं पाएगी घर में और आज पास छोटे मोटे बस लाव घर की सजावट में चार चांग लगा देंगे प्रेमी एक दूसरे कोई परिवारिक भावनाओं को समझेंगे चले अब उपाए बता देती हूँ आपको चांधी का कड़ा धाडन करना आर्थिक स्थिती को पहतर करेगा अब बात करकर आशी पिकरते हैं दूसरे के सपलता को सरहा कर आज आप उसका लुद्फ ले सकते हैं आज किसी विप्रित लिंगी की मदद से आपको कारोभारिया नौक्री में आर्थिक लाव दोने की सभावना है परिवार और बच्चों के साथ बिताया समय आपको फिर उर्जा से लब रिच कर देगा अपने साथी के साथ बाहर जाते वक्त ठीक तरह से दभाद करे आज का दिन समझ बूच कर करण उठाने का है इसलिए तब तक आपके विचार व्यर्थ ना करे जब तक आप उनकी सभनता के लिए आश्वस्त ना हो आपके द्वारा आज खाली समय में ऐसे काम किये जाएंगे जिनके बारे में आप अक्सर सुचा करते हैं उपाई पर नज़र डाल लेते हैं डेश में वस्र किसी गरीब कन्या के ब्रभा में भेट करने से नौक्री और बिर्ज़स में तरक देगी कर के बाद बात करते हैं सिंग राशी को आश्राबादी बने और उल्जे पक्ष को देखे आपका विश्वास और उम्मीद आपकी इच्छाओं को आश्राओं के लिए नए दर्वाजिक फोड़ेगा आज किसी करीवी से आपका ज़गरा हो सकता है और बात बोट कच्छी तक जा सकती है इसकी वज़र से आपका अच्छा खासारधन खर्च हो सकता है जिने आप चाहते हैं उनके साथ उखारों का लेन देन करना अच्छा रहेगा कुछ लोगों के लिए नया रोमाज ताज गिलाएगा और आपको कुछ मिद्दाज रखेगा एहम लोगों से बाचित करते वक्त अपने आप कान खुले रखे पुर सकता है आपके हाथ कोई कीम्ती बात या विचार न चाहे चले और उपाई बताते हैं आपको रोजाना हरी खास पर नंगे पाउच चलने से आचिक सुझी अच्छ रहेगी और आप कन्या राशी की बात करते हैं सकानात्मक विचारों को ही दिमाग में आने दे आज आपको अपनी संतान की बज़र से आपकी खिलाब दोने की संभादना नजर आ रही है इससे आपको काफी खुशी होगी जरूरत के वक्त आपको दोस्तों का सभ्योग मिलेगा रचनात्मक काम में लगे लोगों के लिए सफलता से भरादिन है उन्हें वर शोहरत और पहचान मिलेगी जिसकी उन्हें एक अर्से से तलाश थी खाली वक्त में कोई पुस्तक पर सकते हैं हालंकि आपके घर के बाकी सबस्ते आपकी एक अग्रता को भं कर सकते हैं अब उपाई बता देते हूं आपको ओम शुक्राई नमह का ग्यारा बार उचारं करने से हेल्थ अच्छी रहे कन्या के बाद अब तुला राशी की बात करते हैं मुम्किन है कि आपको किसी अंग में दर्द या तनाप से जुड़ी समस्याओं का सामना करना पूरे विन निवेश योजनाय जो आपको आकरश्रित कर रही है इसके बारे में कहराई से जाने की उशिश करे कोई भी कदम उठाने से पहले विशेशग्य की सलह जरूरे आपका रवया इमांदार और स्पस्टवादी रखे लोग आपकी जिड़ता और शमताओं को सरहाएंगे आज जीवन में कई एहम मुद्वों पर आप घरवालों के साथ बैट कर बात कर सकते हैं आपकी बाते घरवालों को परेशान कर सकती हैं लेकिर इन बातों का हल अवश्य निकलेगा ये शाथी शुदा जिन्गी के लिए सबसे खास दिनने से एक है आपको प्रेम की गहराई का अनुभव करेंगे चले अब उपाई जान देते हैं किसी मंदिर के सफाई में वक्त दे मानतिक स्थांती मिलेगी अब बात करते हैं वरिष्टक राशी की किसी पुराने दोस्ते मुलाकात आपका मन्द खुश कर देगी जीवन में बुरे दौर में पैसा आपके काम आएगा इसलिए आज से ही अपने पैसे की बचब करने के बारे में विचार करे नहीं तो आपको दिक्कत दो सकती है दोस्तों की परिशानी और तनाव को चलते आप अच्छा महसूस ही करेंगे आपके प्रिये से दूर होने के बावजूद आप उनकी मौटी भी मिक्सूस करेंगे नए ग्रहापों से बात करने के लिए दिन बहतरीन है साथी बता दे कि आपके पास समय तो होगा लेकिन बावजूद इसके भी आप कुछ ऐसा नहीं कर पाएंगे जो आपको संचुष्टी थे आपको लेसूस होगा कि साथी के वक्त किये गए सारे वादे सच्चे है आपका जीवन साथी ही आपका हमदब है अब उपाए बता दे क्यों आपको आर्थिक स्थिती अच्छी करने के लिए लहसून या प्याज का गात बहते जल्बे प्रभावित करें प्रिशक के बाद बात करेंगे धनूराश्टी अगर आपकी योजना बाहर भूने फिरने की है तो आपका वक्त हसी खुशी और सुकुन भड़ा रहेगा अगर आपका धन से जुड़ा कोई मामला कोट कचरी में अटका था तो आज उन में आपको विजे मिल सकती है और आपको धन लाव हो सकती है घर को सजाने सबारने के लिए आपकी खाली समय का उप्योग करें इसके लिए आप परिवार बेसरहन अपाएंगे तफ्तर की वाजनीती हो या फिर गोजबाज चीजे आपके पक्ष में चुकी नसर आएगी आपके बच्चों को आज समय का सद उप्योग करने का सलह दे सकते हैं रोजमरा की जरूरते फूरी ना होने से आपके वेवाहिक जीवन में तनाव संप्थ है राशिपल के बाद अब उपाए बता देती हूँ आपको गरेब शात्रों की पढ़ाई में सहता करने से बुद्ग्रह प्रसंद होंगे और प्रेन सम्मंदी अच्छे रहेंगे अब मकर राशी की जात को क्या दिन कैसा होता है कि जान देते हैं सेहत बढ़िया रहेगा रात के समय आप आज आपको धन लाव होने की कुई सभाव ना है क्योंकि आपके द्वारा दिया गया धन आज आज आपको वापस हो सकता है गड़ेलू काम ठका देने वाला होगा और इसलिए मानसिक तनाव की बज़ाती बढ़नी रह सकती है लिए काफी ज़रूरी है लेत्र विहिन व्यक्तियों की सेवा करना लव लाइफ के लिए अच्छा रहेगा अब अबनी राशी कुम राशी की बात करते हैं आप अपनी भावनाओं पर कादू रखने में दिक्कत धिक्सूत करेंगे आपका जीव रवया लोगों को हमित करेगा और इसलिए आपने जुंजलाहट पैदा करेगा आपके धन का संशय कैसे करना है यह उनर आज आप सीख सकते हैं और इस उनर को सीख कर आप अपना धन बचा सकते हैं जरूरत के वक्त आपको दोस्त का सहयोग मिलेगा साम के लिए कोई खास लोजना बनाए और कोशिश करे कि यह ज़्यादा से ज़्यादा रुमानी को अगर आप अपने काम पर ध्यान दे तो काम्याबी और प्रतिष्था आपकी होगी चले अब उपाई बता देती हूँ आपको काले सफेद दिल आटे में मिलाकर इसी गोलिया मच्वियों को डालने से इसके हर अच्विए लिए और अब अंतिम राशी मीन की बात करते हैं आपका प्रवल आतो विश्वास और आज के दिन का आसान कामकाज मिलकर आपको आराम के लिए काफी बख्य देंगे आपके जीवन साथी के साथ धन से जुरे किसी मामने सो लेकर आज आपका जगरा हो सकता है हालांकि आपके सांग स्वाभाग से सबकूर तखी करनेगे आपकी ज्ञान की प्यास आपके नए दोस्त बनाने में मददकार थाबिद होगी आपका जीवन साथी आज पूर्जा और प्रेम से फर्पूर है चले उपाई जान लेते हैं अब नौकरी और बिजनस में तरक्की के लिए जूट फरेव और छल कपट से बचे फिलहाल बोलते ताड़े में इतना ही मस्कार